ऐसी क्या मजबूरी थी पापा ने पढ़ाई के लिए डाटा था इसलिए मैं घर से चली लिए तो आपके पास फोन था फोन से आपने कॉंटेक्ट नहीं की आपने पेरेंट्स से नहीं मेरे पास कुछ भी नहीं था ना फोन लेके नहीं दे पूरा घटना कर्म क्या हुआ था जो आपको मालूम है उस पापा ने डाटा था फिर मैं अचानक घर से गुस्से में निकल गई थी मैं फोन वागेरा कुछ भी ने लेके लिए पहले मैं रेल्वे स्टेशन गे और मनमाड से हमारे गाव जाने वाले थे आयुद्या के तरफ सुरे जी क्या है फूरा घटना कर्म यहां इटार्सी कैसे पहुचे और काव्या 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 मतलब में हम है थोड़े परिशांती होस्पिटल के वज़े से परिशांती थोड़ा सा तो हमने मतलब वह फ्रस्टेशन में काव्या को डाटा जल्दी उठना चाहिए हमारे पुलिस को वज़र महराशा के पुलिस को लीड मिली थी तो हमको भी वैसे पताचालों तो हम तुरंद वहां से निकल के पुलिस भी तो हमारे आ रही है ज़यों सभी होधार mo ring यहां पर ट्रेन रोके इनको उतार लिया हाँ, जब आप यहां पहुंच आपकी बिटिया और यूटुबर है बड़ी, क्या कहते हैं इस मामले में, हमें तो प्रावड फिल होता है कि उसने इतना बड़ा नाम किया है, पर नाराज होके ऐसा घर से नहीं जाना चाहिए, भुस तो इनकी गुम होने की साइद पिता पढ़ाई के लिए कुछ डा टोड दिये हैं, तो वहां औरंगावाद के थाना चाहुनी में, 0-322-22, 13-330 का प्रखनक इनके गुमशुद्गी होने पर पंजेबद्ध हुआ था, और सूचना पर उधर से आने वाली सारी ट्रेनों को स सर्च किया जा रहा था, हमारे जी आर्पी टार्सी की पुलिस ने मुस्तहदी से सर्च करते हुए कुछी नगर एक्सप्रेस को सर्च किया, तो चुकी फोटो हमें मिल गया था, उस फोटो के माध्यम से बिटिया की पहचान हुई और बिटिया को हम लोग सुरक्षे को